नमस्कार दोस्तो राजीव के लीटूब चैनल वे स्वागात प्रीज जैने आ वीडियो में हाजीर है देखिए दोस्तो एक टेबूल फेन है इसमें थोड़ा सी खराब है ए पंका सही से घूमरा नहीं तो इसमें क्या खराब है इसमें खोल के हम चेक करेंगे दोस्तो खोल के आपको देखाते हैं इसमें क्या खराब है इस पंका का सहब बहुत टाइट घूमरा तो इसको खोलना ही पड़ेगा दोस्तो मैंने पंका को खोल दिया दोस्तो देखिए आप देखते हैं किस किस चीज में प्रॉब्लम है इसमें कि इसमें आप देखते हैं इसको रोटार को भी भूल दें सैब भी खोल दिया है दोस्तो अब पंकेके थोड़ा से पोछ देते हैं दोस्तो अब अब एक हेखिए बूस को खोल के चेक करेंगे किस में प्रॉब्लम है आप देखिए बूस को खोलते हैं बूस में प्रॉब्लम है कि सैप में प्रॉब्लम है तो बूस को भी बूस सैप में लगा कि हम के रसीन मिट्टी वाला तेल देखे हम चेक करेंगे बूस में प्रॉब्लम है कि सैप में प्रॉब्लम है कि रोटर में प्रॉब्लम है इस अब आप चेक करेंगे देख बूस को खोलते हैं देखिए इसका बोडी से इसका जो दूठो स्कुरू है इसको खोलेंगे ढिला करके बूस को निकालेंगे बाहर उसका बात सैप में लगाएंगे करण संतेल देखे फिरी हो रहा कि फिरी गुम रहा कि नहीं इसको देखिए दिखाते हैं देखिए बूस मे चेक हो जागा दोस्तों बूस और च्पीड़ेंगा के मिठी वाला तिरसे चेक हो रहा जिसी तक्राइं प्लूस्त है से यह फुस है जेसे खागें खागें शेप के यहां से पंख्य चलने लागेगा दागे हो गया ना इगी सा गया इसके जलते थोड़ा फांसरा आंखे अब बूस से ही है इसे फीटिंग फीट से कर दे रहें इसका सैप से लिष्टाप है सैप नया लाएंगे मार्केट से फिल इसको फीट कर देंगे वह भी आपको देखाने वाले हैं नया सैप लाएंगे हैं देखिए किसा ही हो रहा है किसा है प्रगिजना बढ़ रहा सैप को इस तरह ठोक ठोक है प्रोटर के लगाना होगा देखिए पुराना सैप में नापी किया हो है खोलने के पुराना सैप खोलने के पहले नापी कर लिजेगे रोटर का साइज कितना में है सैप में उसका बाद आप फी नया सैप रोटर को सेट करना है थोड़ा मॉबील डार है रोटर का साइज में झाल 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 झाल